जब भी कोई व्यक्ति कार के गाड़े के पिछले सीट पर पैसेंजर के रूप में बैठता है तो वो कई परकार के कारी कर सकता है फोन पर बात कर सकता है, मेसेज चेक कर सकता है, बगल वाले व्यक्ति से बात कर सकता है कुछ खा सकता है, पी सकता है, बाहर गाडियों को देख सकता है या फिर बिलबोर्ड को देख सकता है लेकिन जो ड्राइवर है, जो चालक है, वो यहाँ वा नहीं देख सकता वो फोन पर बात नहीं कर सकता, वो मेसेज नहीं कर सकता क्यों? क्योंकि यदि driver विचलित हो जाए, यदि driver distract हो जाए, तब एक ही बात होती है, accident, अब घात. उसी प्रकार से जीवन के यातरा में भी, यदि हम विचलित हो जाए, यदि हम distract हो जाए, तो जो हम पाना चाहते हैं, वो कभी नहीं पा सकते. और यदि हम विचलित नहीं होना चाहते, तो हमें driver चालक की भूमी का निभानी पड़ेगी, जब तक हम passenger की भूमी का निभाएंगे, तब तक हम विचलित रहेंगे, अपने संबंदों में हम विचलित रहेंगे, अपने कामकाज में, देनन दिंकारियों में हम विचलित रहें यदि हमको अपने जीवन में कुछ पाना है और अपनी मंजिल तक पहुंचना है तो हमको अपने जीवन में ड्राइवर, चाला की भूमी का निभानी पड़ेगी हमको अपनी यातरा का चार्ज लेना पड़ेगा कई बार हम फोन को तो चार्ज कर देते हैं लेकिन जीवन को चार्ज करना भूल जाते हैं कई बार हम अपने लैपटॉप को चार्ज कर लेते हैं लेकिन जीवन की यातरा के इन चार्ज बनना भूल जाते हैं और इसलिए यदि अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हो तो चार्ज लेना सीखो पैसेंजर की भूमी का छोड़ दो, रिलाक्स करना छोड़ दो और ड्राइवर की भूमी का स्विकार करो फोकस करना शुरू करो, एकागर चित से ध्यान लगाना सीखो और जैसे ये करोगे, यश, सक्सेस, निश्चित रूप से आपके चर्णों में आ जाएगा